Hello everyone, welcome to my channel Smile Learning. आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं चाइल्ड Development एंड pedagogy, जो स्पेशल फॉर CTET है और ये ऑफिशियल सिलेबस के अकॉर्डिंग जो कि आज हमारा ये फर्स्ट चैप्टर है। तो सबसे पहले हम क्लियर करेंगे कि pedagogy, आपने सुना होगा कि हर एक सब्जेक्ट में pedagogy pedagogy ही बार बार ये वर्ड आते हैं और ये क्यों इतना इम्पोर्टेंट है। तो सबसे पहले हम ये कंसेप्ट क्लियर करेंगे कि pedagogy होती क्या है। pedagogy असल में जो कि एक ग्रीक लैंग्वेज का वर्ड है और जिसका पैडस का मतलब है चाइल्ड और अगो का मतलब है गाइड करना। तो आपको पता है कि CTET का एग्ज़ाम आप देने जा रहे हैं तो ये एक टीचर एबिलिटी टेस्ट है और teacher ability as a teacher होने के नाते आप बच्चे को कैसे गाइड करते हैं उसके बारे में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपको क्लियर हो गया होगा कि pedagogy का मीनिंग क्या है, क्योंकि कोई भी सब्जेक्ट पढ़ने से पहले हमें उसका मीनिंग पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम किसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं। नेक्स्ट है concept of development in relation with the learning. तो यहाँ पर इसके बारे में हम देखेंगे कि Development का Relationship क्या है learning के साथ। The term development refer to the qualitative changes in the individual since, uh, such as a change in personality or the other mental or emotional aspects. Development जो कि है एक रेफर करता है क्वालिटेटिव चेंजेस है, यानी कि एक क्वालिटी है जो कि एक इंडिविजुअल्स में होती है। चेंज जैसे कैसे देखा जा सकता है, जैसे like a personality, other mental और द इमोशनल एस्पेक्ट्स जितने भी है। तो ये Development जो कि है पूरी वॉल आपको देखने के मिलेगी। एज आ ये नहीं कह सकते कि हाँ भाई हाइट बढ़ गई है तो ये आपकी Development हुई, नहीं, वो एक हिसाब से ग्रोथ का जो कि एक पार्ट का हिस्सा है। Development आपकी शो करती है कि आप कितने मैच्योरिटी और एक्सपीरियंस आपको है इस चीज़ के बारे में और कितना आपका विकास हुआ। नेक्स्ट यहाँ पर लिखा है it's a not only a limited to any random changes to those that appear in ordinary ways and relative relative permanent in nature. ये जो कि है लिमिटेड नहीं है, मतलब Development जो कि है लिमिटेड नहीं है, इसमें कोई भी रैंडम चेंजेस नहीं आती हैं। ये एक तरह के चेंजेस है जो कि ऑर्डिनरी वे यानी कि सीक्वेंस से चलती हैं, जो कि हमेशा परमानेटिव रह, रहती हैं। आपके नेचर, जो नेचर है, जो हमारी हेरिडिटी के अकॉर्डिंग जो भी नेचर है उसके अकॉर्डिंग ही ये परमानेंट रहती है। आप I hope आपको ये इस चीज़ का क्लियर होगा कि Development जो कि है पूरा वोल आप में कितना विकास हुआ, एक व्यक्ति में कितना विकास हुआ उसके बारे में बताया गया है। ये कोई भी लिमिटेड नहीं होती है, ये बर्थ से स्टार्ट होती है और आपकी डेथ तक इसका विकास जो कि है, Development जो कि है लगातार चलती ही रहती है। नेक्स्ट है types of the development. First है फिजिकल Development. कैसे आप देख सकते हैं कि Development हुई। फिजिकल Development लाइक आपकी वेट बढ़ गई, हाइट बढ़ गई और ये इस तरह की Development आपको देखने में मिल जाएगी, जो कि आगे जाके आगे cephalocaudal sequence and proximodistal सीक्वेंस। सेफोलॉक्टिल क्या होता है? हेड और टो, मतलब एक सिर से लेकर पैर के तक आप में कितनी Development आई उसे सेफोलॉक्टिल कहते हैं। और प्रॉक्सिमल डिस्टल सेंटर से लेकर आउटर आप आपके बीच में कितना विकास हुआ उसके बारे में। तो ये बहुत ही ज़्यादा टर्म जो कि इम्पोर्टेंट है, ये क्वेश्चन में बहुत बार बार पूछा जा चुका है कि सेफोलॉक्टिल सीक्वेंस क्या होती है, प्रॉक्सिमल डिस्टल क्या होती है। सेफोलॉक्टिल सिर से लेकर पैर तक, पैर तक में आप जो Development होती है, और प्रॉक्सिमल डिस्टल जो कि है सेंटर टू आउटर, मतलब बाहर से जो हो एक होल की तरह। तो आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट है कॉग्निटिव Development। कॉग्निटिव Development का मतलब होता है कि आप किस तरह अपने माइंड को यूज़ कर रहे हैं, लाइक आप लॉजिक कैसे लगा रहे हैं, किसी चीज़ को प्रॉब्लम कैसे सॉल्व कर रहे हैं, किसी चीज़ में आपकी अटेंशन कैसे है, इससे लैंग्वेज Development में होती है। तो इस तरह ये भी इम्पोर्टेंट है कि कॉग्निटिव मतलब एक दिमाग के ज़रिए किस तरह से ये संबंधित है। कॉग्निटिव का मतलब ये हुआ कि दिमाग से संबंधित, आप कि, कितना उसका यूज़ कर रहे हैं, कैसे यूज़ कर रहे हैं। तो इस तरह से आपको क्लियर हो गया होगा भी कॉग्निटिव Development क्या है। नेक्स्ट है मॉरल Development। मॉरल Development है characters quality, morals are related from experience and it's a concept of the right and wrong. मतलब मॉरल Development सोसाइटी में आपका स्टेटस क्या है, सोसाइटी में आपका करेक्टर क्या है, आपकी क्वालिटी क्या है, और आप कितना मॉरल वैल्यूज़ जो कि नैतिक वैल्यूज़ सोसाइटी में जो बनाए हुए हैं आप कितना उसे फॉलो करते हैं। और ये राइट और रॉन्ग के बारे में आपको बताता है कि आपको कैसे डिसीज़न लेना है, कि आपको सही डिसीज़न लेना है। अगर आप किसी ऐसी प्रॉब्लम में फंस जाते हैं जिसे आपको कोई सोल्यूशन नहीं मिलता, तो तब आपका मॉरल Development ही आपको बताता है आपका नैतिक मूल्य जो है कि आप कितना कानून जो कि है जो बनाया गया है गवर्नमेंट की तरह आप कैसे उसे फॉलो करते हैं और कितना आपको इस चीज़ के बारे में एक्सपीरियंस है। मॉरल Development का मतलब जो अगर मैं आपको नॉर्मली क्लियर करूँ तो इसका मतलब है समाज के द्वारा बनाए गए जो नियम है उसे फॉलो करना आपके नैतिक मूल्य होंगे, तो उसे मॉरल Development कहा जाता है, जिसे आपको राइट और रॉन्ग में समझ आए। तो आपको ये कंसेप्ट क्लियर होगा होगा। फोर्थ है सोशल Development, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। Social development refers to the development of interaction with the human world around us, including relationship with the others and also the social skills we need to fit into our culture or our society. जैसे कोलैबोरेटिव मतलब एक ग्रुप में आप कैसे एक्टिविटी करते हैं, आप आपका क्या स्टेटस है, आप कैसे मेक फ्रेंड्स कैसे बनाते हैं, आप इकट्ठे होकर कैसे काम करते हैं, वो आपका एक सोशल इंटरेक्शन है। तो इसके लिए ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि सोशल Development जो रेफ़र करता है कि आपकी इंटरेक्शन कैसी है किसी और व्यक्ति के लिए जो पूरे वर्ल्ड अराउंड में इंक्लूड होती है, आपका रिलेशनशिप कैसे है अदर्स के लिए, और आप सोशल स्किल जो आपकी ज़रूरत है वो आप के कल्चर और सोसाइटी में आप किसे इसे कैसे फॉलो करते हैं। तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
जो भी मैं आपको पॉइंट इसमें करवा रही हूँ वो आप प्लीज़ इसे नोट करते रहें और बार बार इसी में से pedagogy में, अ, CDP में ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपको I hope आपको क्लियर होगा होगा। अब आपको यहाँ से क्लियर हो जाएगा। अगर आप कोई ग्रुप ग्रुप एक्टिविटी करते हैं तो भी सोशल Development है। अगर आप मेक फ्रेंड्स, आपका किस तरह बिहेवियर है फ्रेंड्स बनाने में और आप कैसे एक दूसरे के साथ संयोग देते हैं, ये आपका इम्पोर्टेंट है जो कि सोशल Development का हिस्सा है। नेक्स्ट है emotion development. Emotion development refers to the ability to recognise, express the manage feeling at a different stage of the life and to have the empathy for the feeling of the others like happy, love, hate and etcetera. Emotion development की अगर मैं बात करूं तो जो कि है आप में एबिलिटी होनी चाहिए एक्सप्रेस करने की, मैनेज करने की फीलिंग को, जो कि एक डिफरेंट स्टेज के अकॉर्डिंग होती है। जब एक बच्चा अर्ली चाइल्डहुड में होता है तो तब उसकी इमोशन Development अजीब अ, वैसी होती है कि वो उसे कंट्रोल नहीं कर पाता। बट अगर आप एडोलेसेंट और टीनेजर की बात करें तो तब आपको डिफरेंट एज और स्टेजेस के अकॉर्डिंग आपको क्लियर हो जाता है कि आप अपनी फीलिंग्स को छुपा कर रख लगते हैं, उसे समझने लगते हैं कि कौन सी फीलिंग शो करनी है और कौन सी नहीं। तो इस तरह इमोशन Development का मतलब क्या है, मैनेज टू फील फीलिंग। ये इस तरह की एक एबिलिटी है जो हमारे में Development करती है हमें एक्सप्रेस करने की किसी चीज़ को किसी के सामने। तो जैसे मैंने यहाँ पर देखा, जैसे हैप्पी, खुश रहने की एक Development है कि हमें पता चल जाता है कि हाँ भाई वो खुश है, लव और हेट और इस तरह की ये सभी। तो आपको कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा कि इमोशन Development क्या है। नेक्स्ट है language development. It process by which children come to understand and communicate language during early childhood. ये लैंग्वेज Development क्या है, अपनी लैंग्वेज को हम दूसरों को क्या बताना चाहते हैं उसको अंडरस्टैंड करना, किस तरह किसी से बात करना, कम्युनिकेट करना। और ये कब शुरू होती है, जब अर्ली चाइल्ड ड्यूरिंग, यानी कि अर्ली चाइल्ड के दौरान ये लैंग्वेज जो कि शुरू हो जाती है। तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है जिसके ज़रिए हम कुछ अपना एक्सप्रेस कर सकते हैं दूसरों को। नेक्स्ट है जो हमारा लास्ट पॉइंट है आज का, वो है मोटर Development. इसका मीन्स क्या है, physical growth and strengthening of the child's bones, यानी कि एक बच्चे में उसकी जो शारीरिक बोन्स है वो कितनी स्ट्रेंथ है, मसल्स कित, कितने स्ट्रेंथ है, और ability to move to touch is और हर सराउंडिंग, वो उसमें ये योग्यता होने की वो किसी भी चीज़ को मूव कर सके, टच कर सके। तो ये जो कि है मोटर Development का मतलब है, यानी कि मैंने पूरा एक क्लियर किया एक ही लाइन में। तो ये दो तरह की होती है, gross motor skills and the fine motor skills. Gross gross motor skills होती है जो हमारी बॉडी एक पर्टिकुलर जो लार्ज मसल है, यानी कि एक बड़ी वाली मसल, लाइक वॉकिंग कर रहा है कोई चाइल्ड, मूवमेंट कर रहा है अपनी लेग्स आर्म्स, जैसे मैं आपके सामने मूव कर रही हूँ ना, बार बार आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ इसके बारे में, तो वो क्या है, वो मेरी ग्रोस मोटर स्किल है। अगर मैं आपको बताऊँ, ये मेरी आर्म है, ये जो किया है एक ग्रोस मोटर स्किल्स है। तो आपको क्लियर होगा होगा कि ग्रोस मोटर स्किल्स कौन सी है, जो हमारी एक लार्ज मसल बॉडी होती है। और फाइन मोटर स्किल्स वो होती है जिसमें हमारा हैंड, फिंगर और वर्किंग टुगेदर फॉर्म टास्क करते हैं। जैसे कि ये फिंगर है और मैं इसमें से कोई पेंसिल उठा लेती हूँ, मान लो मैंने पेंसिल उठा ली और पेंसिल मैंने अपने फिंगर यूज़ की है, तो ये फिंगर्स जो है वो मेरी फाइन मोटर स्किल्स है। जैसे मैंने यहाँ पर लिखे ही हुआ है, फॉर एग्जांपल कटिंग करना, अगर आप किसी पेज की कटिंग कर रहे हो, अगर आप कुछ खा रहे हो, आप चम्मच स्पून पकड़ते हो तो भी हाथों की छोटी जो मसल्स है उसका यूज़ करते हो, राइटिंग करते हो तो भी आप पेंसिल का यूज़ करते हो, तो ये जो कि एक फाइन मोटर स्किल्स है। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा कि मोटर Development में ये दो टाइप्स आ जाते हैं, ग्रोस और फाइन मोटर स्किल। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आज के इस चैप्टर में बस इतना ही। थैंक।